हेलो बच्चों, लेट्स रीड द क्वेश्चन. कह रहा है which among the following have the highest bond energy. ये आपको तीन स्पीशीज दे रखी हैं बच्चों, इनमें बताना है कि हाईएस्ट बॉन्ड एनर्जी किसकी होगी या फिर सबकी सेम होगी बॉन्ड एनर्जी। बॉन्ड एनर्जी होता है बच्चों वन मोल ऑफ बॉन्ड्स को तोड़ने में जो एनर्जी लगती है उसको हम बोलते हैं बॉन्ड एनर्जी। और जितने ज्यादा बॉन्ड्स होते हैं ना, बॉन्ड एनर्जी उतनी ही ज्यादा होती है। तो बॉन्ड एनर्जी जो है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है बॉन्ड ऑर्डर के। बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है बच्चों, जैसे ए और बी दो कनेक्टेड एटम्स हैं तो इनके बीच में कितने बॉन्ड्स होंगे वो इसका बॉन्ड ऑर्डर होता है। नंबर ऑफ बॉन्ड्स जो है वो बॉन्ड ऑर्डर होता है, जिसको हम मोलिकुलर ऑर्बिटल डायग्राम बना के, ओके बच्चों, मोलिकुलर ऑर्बिटल थ्योरी से हम इसको निकाल सकते हैं बच्चों। ओके, तो जैसे सब में हाइड्रोजन है बच्चों, तो हाइड्रोजन की वैलेंशियल कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, one S one. Okay, simply एक ये बच्चों वन एस वन होता है ये। ओके बच्चों, तो यहाँ पर ये भाई एक हाइड्रोजन पहले हम एच टू के लिए बना रहे हैं सिंपली। ओके बच्चों, तो एच टू से आपका एच टू प्लस का भी पता लग जाएगा और एच टू माइनस का भी पता लग जाएगा। ये है हाइड्रोजन, ये इस हाइड्रोजन का वन एस, ये इस हाइड्रोजन का वन एस, और एस एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन करके linear combination of atomic orbital से कौन से वाले हाइब्रिड ये मोलिकुलर ऑर्बिटल्स बनाते हैं बच्चों, सिग्मा मोलिकुलर ऑर्बिटल्स बनाते हैं। एक लोअर एनर्जी का बच्चों, यहाँ पर ये एनर्जी आ जाएगी, एक लोअर एनर्जी का सिग्मा वन एस, एक हायर एनर्जी का sigma star one S. Sigma one S मतलब ये बॉन्डिंग है और स्टार वाला एंटी बॉन्डिंग है। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन इसका, एक इलेक्ट्रॉन इसका, और जब यहाँ पर हम इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे ना बच्चों, तो ऑफबाउ प्रिंसिपल, पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल और हुंड्स रूल सबका ध्यान रखते हुए करेंगे बच्चों। तो दो इलेक्ट्रॉन भरने हैं तो दोनों यहीं पर आ जाएंगे। अब बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है बच्चों, बॉन्ड ऑर्डर होता है number of electrons in bonding molecular orbitals minus number of electrons in anti bonding molecular orbitals divided by two. तो बॉन्ड ऑर्डर एच टू का कितना आ जाएगा बच्चों, बॉन्डिंग मोलिकुलर ऑर्बिटल्स में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो हैं, एंटी बॉन्डिंग में कोई नहीं है बच्चों, बाई टू करोगे तो इसका बॉन्ड ऑर्डर आ गया वन। ओके, तो इसके केस में बॉन्ड ऑर्डर आ रहा है आपका वन। ओके बच्चों, तो सेकंड है आपके पास में एच टू प्लस, क्या है बच्चों, एच टू प्लस। ओके, अब हम यहाँ पर थोड़ा रफली बना लेंगे इसको, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। इसके केस में भी आपके पास में ऐसे sigma one S, sigma star one S, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन आपको एच टू से एच टू प्लस कब बनेगा, जब इससे एक इलेक्ट्रॉन निकाल दोगे बच्चों एच टू से, तो यहाँ पर एक ही इलेक्ट्रॉन बचेगा। तो बॉन्ड ऑर्डर एच टू प्लस का कितना आएगा बच्चों, बॉन्डिंग में एक इलेक्ट्रॉन है, एंटी बॉन्डिंग में कोई नहीं है, बाई टू कर दो, जीरो पॉइंट फाइव आ रहा है बच्चों इसका, कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट फाइव आ रहा है बॉन्ड ऑर्डर। ओके बच्चों, फिर है आपके पास में H two minus, H two minus कैसे बनेगा, एच टू को एक इलेक्ट्रॉन और दे दो, दे दो बच्चों, ये सिग्मा वन एस, ये sigma star one S. Okay बच्चों, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन पहले ही थे एच टू में, एच टू प्लस बना, एच टू माइनस बनाने के लिए आपको इसको एक इलेक्ट्रॉन और देना पड़ेगा। तो इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा एच टू माइनस का, ओके दो बॉन्डिंग में है, एक एंटी बॉन्डिंग में है, बाई टू, ये भी आएगा आपका जीरो पॉइंट फाइव, कितना जीरो पॉइंट फाइव आएगा बच्चों। ओके, तो जिसका बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा उसकी बॉन्ड एनर्जी भी सबसे ज्यादा होगी बच्चों। तो हाईएस्ट बॉन्ड एनर्जी आपकी जो आएगी वो एच टू की आएगी, जो कि हमें पता नहीं है। करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन वन। ओके बच्चों, और इस चीज को हम एनसीईआरटी से रेफर कर सकते हैं बच्चों, मोलिकुलर ऑर्बिटल थ्योरी और ये सब कॉन्फ़िगरेशन वगैरह। ओके बच्चों, एनसीईआरटी क्लास इलेवंथ की चैप्टर फोर में जाएंगे, केमिकल बॉन्डिंग वाले चैप्टर में, पेज नंबर one two five, one two six पे हमें मिल जाएगा बच्चों। आई होप आपको ये एकदम क्लियर हो गया होगा। थैंक यू बच्चों।